बच्चों तो कैसे हो आप लोग? यहाँ पर फाइनली कक्षा दसवीं वालों के लिए गणित का अध्याय टू लेके आ चुके हैं बच्चों। बहुपद यहाँ पर चैप्टर हम फिनिश करने वाले बच्चों, जो आपका अर्धवार्षिक परीक्षा में आने वाले क्वेश्चन है और 2023 बोर्ड में भी क्वेश्चन यहीं से आएगा, 100% बोल रहा हूँ मैं, ठीक है। सारे क्वेश्चन मैंने वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर ऐड किए हैं। इस चैप्टर से कुल अंक पाँच नंबर के रहेंगे बच्चों, दो दो नंबर के दो क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा और एक ऑब्जेक्टिव आपको इस चैप्टर से देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देख लीजिए, निम्न द्विघात व्यंजकों के शून्य ज्ञात कीजिए और शून्यकों तथा गुणांकों के बीच संबंध की जांच कीजिए। ऐसे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और बहुत ही इजी होते हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पर मैं सिखाने वाला हूँ कैसे इन क्वेश्चन को आपको हल करना है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन देख लीजिए, एक्स स्क्वायर प्लस सात एक्स प्लस दस, ये वाला क्वेश्चन हम हल करेंगे, ठीक है। ये वाला, ये वाला एक्स स्क्वायर प्लस सात एक्स प्लस दस, ठीक है, ये हमने लिख दिया। देखो गुणनखंड विधि से हल करेंगे तो पहले क्या करना है, पहले डिजीज का जो आपके इसके गुणांक में क्या दिख रहा है, कुछ नहीं तो एक तो है ही सही और एक लास्ट वाला, इन दोनों का हमको गुणा करना है, ठीक है। ये देखो एक गुणित दस गुणा कर लिया, कितना आया, दस आया। अब दस के ऐसे हमें दो टुकड़े बनाने, जिनको गुणा करने पे तो दस आना चाहिए, लेकिन जोड़ने पर बीच की संख्या आनी चाहिए, यानी कि सात आना चाहिए। तो वो जोड़ा क्या है, पाँच गुणित दो दस आ रहा है, और पाँच और दो को जोड़ेंगे तो सात आ रहा है, ये देखो, ठीक है। तो ये जोड़ा हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे, ठीक है। हम सात एक्स की जगह क्या लिखेंगे, पाँच एक्स प्लस दो एक्स यहाँ पर ऐड करेंगे, ठीक है। तो x square as it is plus पाँच एक्स प्लस दो एक्स, देखो सात एक्स जगह हमने ये लिख दिया, फिर प्लस दस एज it is. अब यहाँ पर दो जोड़ा बन रहा है, एक इसका एक इसका। अब यहाँ से क्या कॉमन लेंगे बच्चों, एक्स कॉमन बाहर लेंगे, ठीक है। यहाँ से भी एक्स आएगा, यहाँ पर भी एक्स आएगा, ठीक है। तो दोनों में से कॉमन एक्स निकाल लिया। यहाँ पर कितना बचा, एक एक्स बचा, प्लस यहाँ पर एक्स यहाँ आ गया तो यहाँ बचा सिर्फ पाँच, ठीक है, यहाँ पर क्लियर, ठीक है। फिर प्लस यहाँ से दो कॉमन लेंगे, दो बार आ गया तो यहाँ बचा एक्स और दो पाँच दस प्लस फाइव, पाँच ऐसे आए, दो पाँच दस, ठीक है। अब देखो जो कॉमन आया पहले वो लिख लो, तो एक्स प्लस फाइव कॉमन आया था तो हमने लिख लिया। फिर जो बचा हुआ है तो एक्स प्लस टू, ये बचा हुआ है तो एक्स प्लस टू लिख दिया। इसके बराबर में हम जीरो रखेंगे, क्यों? क्योंकि हमें तो x की वैल्यू यहाँ पर फाइंड आउट करनी है, x की वैल्यू हमें निकालनी है, दो शून्य हमें ज्ञात करने हैं, ठीक है। तो देखते हैं पीछे, यहाँ से मैं पीछे बता रहा हूँ, ठीक है, ठीक है। ये देखो x प्लस फाइव बराबर है ज़ीरो और x प्लस टू बराबर है ज़ीरो के, ठीक है। तो यहाँ से x की वैल्यू हम निकालेंगे तो जो ये प्लस के है ये बराबर से उधर जाएगा तो माइनस का हो जाएगा, ठीक है। इतना सा तो आपको आता होगा, बेसिक चीज़ है। देखो फिर x बराबर ये प्लस का है, ये माइनस का हो गया, ठीक है, यहाँ तक तो क्लियर। हमारे पास दो शून्यक प्राप्त हो गए। अब हम जांच करेंगे बच्चों, ठीक है। जांच करने के लिए सबसे पहले आपको ए बी सी निकालना पड़ेगा। तो ए बराबर एक, बी बराबर सात और सी बराबर दस। अब बच्चे बोल रहे सर ये कहाँ से लिया, तो ये भी मैं बता देता हूँ कहाँ से लिया। देखो पहला क्वेश्चन क्या था हमारे पास, यही था ना। तो ए का वैल्यू हम यहाँ से लेंगे, एक्स के गुणांक में जो संख्या रहती है वो ए होती है, तो इसके गुणांक में कुछ नहीं तो एक है, तो ए बराबर क्या होगा एक, बी बराबर होगा सात, सी बराबर दस, ऐसे वैल्यू हम निकालते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं क्वेश्चन में। आई होप कि ये तो समझ में आ गया होगा कि ए बी सी हम कहाँ से लेते हैं, ठीक है। अब देखो शून्यकों का योग क्या होता है, अल्फा प्लस बीटा होता है। अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या होता है, माइनस बी अपॉन ए। ये चीज़ें तो आपको याद रखनी पड़ेगी, ठीक है। यानी कि इन दोनों का मान हमारा सेम आना चाहिए, तब जाके हमारी जांच बिल्कुल सत्य हो जाएगी, ठीक है। तो देखो अल्फा प्लस बीटा, तो क्या है हमारे पास दो, दो शून्य क्या थे, माइनस पाँच और माइनस दो, ठीक है। तो ये दोनों हमने यहाँ रख दिया, अल्फा की जगह ये रखा और बीटा की जगह ये रख दिया, ठीक है। फिर माइनस बी का मान क्या है यहाँ पर सात, तो माइनस सात और ए का मान क्या है एक, ठीक है, एक रख दिया। अब देखो ये minus as it is plus और कोष्टक में माइनस, इन दोनों का आपस में गुणा होगा तो माइनस हो जाएगा, तो माइनस का दो, ठीक है, बिल्कुल बेसिक से बता रहा हूँ। फिर माइनस सात बटा एक, एक ऐसा कैसे हमने लिख दिया। अब देखो ये भी माइनस है, ये भी माइनस है, तो माइनस माइनस हमेशा प्लस होता है, लेकिन आंसर काय में आता है, माइनस में आता है। तो माइनस के पाँच और माइनस के दो कितने होते हैं, सात, माइनस के सात, और यहाँ पर भी माइनस सात हमारा आ गया बच्चों, ठीक है। बट्टे में एक है तो लिखो ना लिखो कोई दिक्कत नहीं, तो बराबर आंसर आ गया, तो हमारी जांच बिल्कुल सत्य हो गई। फिर एक और आता है आपका शून्यकों का गुणनफल, तो शून्यकों का गुणनफल क्या है, अल्फा इंटू बीटा होता है, इसके बराबर क्या होता है सूत्र, सी अपॉन ए होता है, ठीक है। तो अल्फा बीटा का मान रख दो, तो माइनस पाँच गुणा माइनस दो, ये दोनों शून्य हमने यहाँ पर रख दिए। सी का मान क्या है अपने पास दस और ए का मान क्या है एक, ठीक है। देखो गुणे में माइनस माइनस हमेशा प्लस होता है, इस चीज़ को आपको ध्यान लगाना है, ठीक है। गुणे में माइनस माइनस प्लस हो जाता है तो पाँच दो दस और इधर भी दस, ये भी आंसर आपका सही हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दो, ये भी देख लीजिए आप, ठीक है। क्या है, x square minus two x minus आठ, ठीक है। ट्रिक वही रहेगी, एक्स के गुणांक में जो संख्या है वो लास्ट में है, इन दोनों का हम गुणा करेंगे तो क्या है, आठ आ रहा है। अब आठ के दो ऐसे टुकड़े करने हैं जिनको गुणा करने पे तो आठ आना चाहिए और जोड़ने व घटाने पर बीच की संख्या आनी चाहिए, यानी कि माइनस दो आना चाहिए। तो वो संख्या क्या है, चार गुणित दो क्या हो गया आठ, और माइनस चार में से प्लस के दो जाएंगे तो माइनस के दो बच रहे हैं, तो हमारे पास तो माइनस के दो ही तो चाहिए हमें, ठीक है। तो ये जोड़ा हमारा यहाँ पर काम आने वाला है, ठीक है। हम दो एक्स की जगह क्या रखेंगे, Minus four x plus two x हमने यहाँ पर रख दिया, ठीक है। तो एक जोड़ा आपका ये बन गया, एक जोड़ा ये बन गया। यहाँ से हम क्या लेंगे बच्चों, एक्स कॉमन निकालेंगे। देखो एक्स कॉमन आ गया तो यहाँ पर दो एक्स थे तो एक एक्स ये आ गया, ठीक है, माइनस एज it is. यहाँ से एक्स कॉमन आया तो यहाँ बचा चार, फिर प्लस यहाँ से हम दो कॉमन लेंगे बच्चों तो दो बार आ गया तो यहाँ बचा एक्स, फिर माइनस और दो चौक आठ, ये चार है बच्चों आपका, ठीक है, दो चौक आठ, ठीक है। अब इनके बराबर में हमें शून्य रखना पड़ेगा, पहले जो कॉमन आया वो लिख लो, एक्स माइनस फोर और एक्स प्लस टू जो बचा हुआ है बराबर जीरो, ठीक है। अब यहाँ से हम शून्यक निकाल देंगे इनके बराबर में जीरो रख के, तो शून्यक निकल के आएगा एक्स बराबर ये माइनस का है प्लस का हो जाएगा और ये प्लस का है माइनस का हो जाएगा, ठीक है। ये बेसिक चीज़ मैंने बता दी, ठीक है। फिर यहाँ पर ए बी सी हमने निकाल ली, मैंने बता दिया पहले क्वेश्चन में ए बी सी हमने कैसे निकाला है, ठीक है, आप क्वेश्चन में से देख लेना, ठीक है। अब देखो शून्यकों का योग देख लेते हैं सबसे पहले, अल्फा प्लस बीटा यानी कि माइनस बी ओपन ए देख लेते हैं। तो अल्फा प्लस बीटा क्या है अपने पास, फोर और माइनस टू, देखो फोर प्लस और माइनस टू, ये प्लस इस वाले का है, फॉर्मूले का प्लस है और ये माइनस आपका शून्यक का है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर माइनस बी, अब देखो माइनस बी का मान क्या है, माइनस दो है, डबल माइनस है, एक तो सूत्र में माइनस है, एक आपकी संख्या में माइनस है, तो ये दोनों माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो प्लस के दो हो गए यहाँ पर। अब यहाँ पर देखना four as it is plus minus आपस में क्या होते हैं माइनस, ठीक है, तो चार में से दो जाएंगे तो दो, इधर भी दो बच गया, तो ये भी हमारा बिल्कुल सिद्ध हो गया। अब जांच करेंगे शून्यकों का गुणनफल, ये भी देख लेते हैं, ठीक है। ये देखो शून्यकों का गुणनफल alpha into beta, alpha into beta का मान क्या होता है, सी अपॉन ए होता है, ठीक है। अल्फा बीटा का मान यहाँ पर रख दिया हमने फोर इंटू माइनस टू, जो शून्य का आए थे वही रखना आपको, ठीक है। और सी का मान क्या था हमारे पास माइनस आठ, और ए का मान था एक, अब चार दूना आठ, लेकिन माइनस लग रहा है तो माइनस के आठ, और यहाँ पर भी माइनस के आठ, ये भी हमारा सत्य हो गया, बिल्कुल सही हो गया, ठीक है। जो भी डाउट हो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, ठीक है, मैं आपको बता दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री देखो, six x square minus three minus सात एक्स। अब इस क्वेश्चन को हम जमाएंगे पहले, देखो इस सात एक्स को आगे लेके आ जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर साइन चेंज नहीं होगा बच्चों, क्योंकि ये तो बराबर से इधर ही है, इधर बराबर से उधर जाएगा तब साइन चेंज होता है, ठीक है। तो इनको आगे पीछे हम कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो आगे पीछे करके हमारा पास जो फाइनल सवाल आया ये वाला है, ठीक है, ये बहुपद आया सिक्स एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स माइनस के तीन, ठीक है। अब हमारे पास रूल क्या था, पहला डिजिट और लास्ट डिजिट में हमें गुणा करना है, तो क्षेत्रीय अठारह, अब अठारह के दो ऐसे टुकड़े करने हैं जिनको गुणा करने पे तो अठारह आना चाहिए और जोड़ने व घटाने पर बीच की संख्या यानी कि सात आना चाहिए, तो वो क्या है नौ गुणी दो अठारह और माइनस नौ प्लस के दो, इन दोनों को जब हम घटाएंगे तो माइनस के सात आ रहे हैं, तो हमारे पास सात ही तो चाहिए हमें, तो ये जोड़ा हम यहाँ पर अप्लाई कर देंगे, ठीक है।
सात एक्स जब हमने क्या लिखा, माइनस के नौ एक्स प्लस के दो एक्स यहाँ पर हमने लिख दिया। तो एक जोड़ा आपका क्या बन गया, एक जोड़ा ये बना, एक ये बना। अब यहाँ से हम कॉमन निकालेंगे बच्चों, कॉमन निकालना आपको आना चाहिए, ठीक है। कॉमन ऐसी संख्या निकलती है जो दोनों में पूरा पूरा से या तो भाग चला जाता है, ठीक है। देखो यहाँ पर किसका भाग जा रहा है, तीन का भाग जा रहा है, ठीक है, और एक्स यहाँ पर कॉमन आ रहा है, दोनों में एक्स है तो एक्स, एक्स कॉमन आ गया और तीन का भाग जा रहा है तो तीन एक्स कॉमन हमने ले लिए। जब तीन एक्स कॉमन निकल के आए तो तीन दो छः, दो बार गया, और यहाँ पर कितने दो एक्स थे तो एक एक्स यहाँ पर आ गया तो एक यहाँ पर बचा, ठीक है। फिर माइनस और तीन त्रिया नौ, तीन बार गया, ये एक्स तो कॉमन आ गया था, ठीक है, इसको नहीं गिनना आपको, ठीक है। अब देखो यहाँ पर क्या कॉमन आ रहा है, देखो यहाँ पर तो कोई संख्या कॉमन नहीं आती है, तो एक तो कॉमन आएगा सही, तो प्लस एक और जो बचा हुआ वो लिख दो, दो एक्स माइनस तीन, ठीक है। अब इनके बराबर में हम जीरो रखेंगे क्योंकि हमें शून्य ज्ञात करना है, ठीक है। तो दो एक्स माइनस तीन बराबर जीरो, तीन एक्स प्लस वन बराबर जीरो, ठीक है। तो हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है। देखो एक्स के गुणांक में जो संख्या रहती है वो बराबर से उधर जाती है तो बट्टे में चली जाएगी, ठीक है, और ये भी बराबर उधर जाएगी तो इसका साइन चेंज हो जाएगा, तो ये हो जाएगा तीन और ये बट्टे में आ जाएगी तीन बटा दो, और ये हो जाएगा आपका माइनस का एक और ये बट्टे में आ जाएगी। ये तो हमारे पास शून्यक निकल के आ गए। अब देखते हैं इनकी जांच हम करते हैं बच्चों, ठीक है, इनकी जांच कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर इसकी जांच होगी, ये देखो पहले ए बी सी निकाल लो, ए बी सी हमने निकाल लिया है, ए का मान है छः, बी का मान माइनस सात और सी का मान क्या है माइनस तीन, ठीक है। पहले शून्यकों का योग देख लो, पर अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस बी ओपन ए, ठीक है। अल्फा प्लस बीटा क्या है अपने पास तीन बटा दो प्लस और एक और मान क्या था हमारे पास माइनस एक बटा तीन, ठीक है। अब देखो फिर माइनस बी अपॉन ए, तो माइनस बी का मान क्या था हम अप, अपने पास माइनस सात, तो ये माइनस सात रख दिया, और एक सूत्र में माइनस है तो वो भी रख दिया, ठीक है। और ए का मान क्या था छः, छः भी रख दिया हमने। अब इसको हम सोल्व करेंगे, यहाँ पर इन दोनों का एलसीएम कितना होता है छः, ठीक है। एलसीएम में हमने छः निकाल लिया। अब दो का भाग हम छः में देंगे, कितनी बार जाएगा तीन बार जाएगा, उसी तीन का गुणा हमें ऊपर करना है, तो तीन त्रिया नौ, ये नौ आ गया, इस तरीके से नौ आया। फिर इस तीन का भाग हमें इस छः में देना है, फिर कितनी बार जाएगा दो बार, उस दो का गुणा ऊपर करना है तो दो एक कम दो, ये हो गया, प्लस माइनस माइनस हो गया तो माइनस का दो, ठीक है। इधर देखो माइनस माइनस प्लस हो गया तो सात बटा छः, और इधर भी देखो नौ में से दो हो गया तो सात बटा छः, इधर भी सात बटा छः, ये भी हमारा सत्य हो गया, ठीक है। नेक्स्ट रहेगा आपका शून्यकों का गुणनफल, ये भी देख लो, alpha into beta, alpha beta हमारे पास क्या था तीन बटा दो गुणा माइनस एक बटा तीन, ये हमारे पास दो मान थे, और सी अपॉन ए का मान भी हमने यहाँ पर रख दिया, सी था हमारे पास माइनस तीन और ए हमारे पास क्या था छः। अब इसको सोल्व कर लो, जब गुणे में हो तो सबसे अच्छा है ऊपर का ऊपर नीचे का नीचा गुणा कर लो, तो तीन एकम तीन माइनस का तीन और तीन दो छः, इधर भी सेम आंसर आ गया आपका, तो ये भी आपका सत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसमें बच्चे बहुत सारे कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन कंफ्यूज नहीं होना है। इस फॉर्मूले से हम सवाल सोल्व कर लेंगे। देखो A A square minus B square बराबर क्या होता है, ए माइनस बी और ए प्लस बी होता है, ठीक है। अब देखो आपके पास क्वेश्चन है एक्स स्क्वायर माइनस तीन, ठीक है, जब इस एक्स का स्क्वायर हटेगा तो इसके का क्या होगा, अंडर रूट लग जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास जो मान आएगा बच्चों एक्स माइनस थ्री और एक्स प्लस थ्री, ये दोनों शून्य हमारे पास यहाँ पर प्राप्त हुए हमें, ठीक है। तो यहाँ पर हम बराबर में ज़ीरो रख देंगे क्योंकि हमें तो एक्स की वैल्यू निकालनी है, तो एक्स से बराबर ले जाएंगे तो ये तो प्लस का हो जाएगा और ये माइनस का हो जाएगा, ये दोनों शून्य हमारे पास आ गए। तो ए बी सी निकाल लो अब। अब यहाँ पर ए बी सी निकालने का तरीका बताता हूँ, ठीक है। ए बराबर एक आया, बी बराबर शून्य, सी बराबर माइनस तीन। देखो ए बराबर एक्स का गुणांक में क्या है एक, बी यहाँ पर दे नहीं रखा है तो वो शून्य हमने मान लिया, और सी का मान क्या है माइनस के तीन, ठीक है, क्लियर। अब देखना है यहाँ पर शून्यकों का योग देख लो, यहाँ पर अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या होता है minus B upon A. Alpha plus beta का मान क्या है अपने पास, दोनों मान क्या है अपने पास, एक तो रूट तीन और एक माइनस के रूट तीन, ठीक है, बराबर माइनस बी का मान तो शून्य है तो ये तो शून्य हो जाएगा। और जब इन दोनों को हम जब सॉल्व करेंगे तो एक माइनस का एक प्लस का, तो ये भी शून्य हो जाएगा, तो ये भी हमारा सत्य है। अब लास्ट वाला क्या है, शून्यकों का गुणनफल, ये होता है अल्फा इंटू बीटा, ठीक है। देखो अल्फा इंटू बीटा बराबर होता है सी अपॉन ए, दोनों मान हमने रख दिया है। अब देखो जब रूट का गुणा रूट में होता है, जब कॉमन संख्या होती है, मान लो यहाँ पर तो रूट तीन रूट तीन है, तो ये दोनों का गुणा होगा आपस में, तो रूट हट जाएगा, वही संख्या निकल के आ जाएगी। तो माइनस है तो माइनस के तीन, इधर भी है माइनस के तीन, ये भी सत्य है। मान लो यहाँ पर रूट दो है और गुणा रूट दो है, तो आपका जो आंसर क्या आएगा बच्चों, बहुत सी बार बता रखा, तो ये आंसर आएगा आपका दो, ठीक है। जब सेम संख्या हो, कॉमन संख्या हो और रूट में हो, तो वही संख्या बाहर निकल के आ जाती है गुणे में, ठीक है। कोई भी संख्या ले लो, यहाँ पर आपको दस रूट में है गुणित दस रूट में है, तो इसका आंसर क्या आएगा, दस इसका सही आंसर आएगा, ठीक है। ये बेसिक चीज़ आप ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये वाले, एक द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए जिनके शून्यकों के योग तथा गुणनफल क्रमशः दी गई संख्या है, ठीक है। क्या क्या है, माइनस तीन दो एक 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 बटा चार माइनस एक, ये क्वेश्चन आपको हल करना है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन देख लीजिए, माइनस तीन और दो दिया है, शून्यकों का योग क्या दे रखा है माइनस तीन, शून्यकों का गुणनफल क्या दे रखा है माइनस सॉरी दो दे रखा है, ठीक है। तो माना द्विघात बहुपद क्या है, X square plus B X plus C है, ठीक है, जिनके शून्यक अल्फा व बीटा है। अब आपको कुछ भी नहीं करना है, एक फॉर्मूला दे रहा हूं उसको याद कर लेना है। फॉर्मूले को आपको अच्छे से याद कर लेना है, X square minus alpha plus beta X plus alpha into beta, ठीक है। अल्फा प्लस बीटा का मान क्या है अपने पास, माइनस के तीन, X as it is plus alpha into beta का मान क्या है दो, ठीक है। एक्स स्क्वायर तो एज इट इज चलेगा। अब देखो यहाँ पर बहुत ही आसानी से निकल के आ जाएगा, X square as it is, ये माइनस है ये माइनस है, माइनस माइनस प्लस, तीन एक्स हो गया प्लस के दो, यही तो आपका बहुपद है, यही निकल के आ गया बच्चों, ठीक है। क्वेश्चन ही सोल्व हो गया हमारा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ये वाला, दोनों दे रखे हैं, ये शून्यकों का योग है, ये गुणनफल है, ठीक है। ये शून्यकों का योग एक दे रखा है, शून्यकों का गुणनफल भी एक दे रखा है, तो हमने मान लिया है अल्फा एंड बीटा है हमारे पास जो शून्य के, ये फॉर्मूला लगाना है आपको, कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। अल्फा प्लस बीटा का मान यहाँ पर रख दिया हमने, क्या था, एक था, और x as it is, alpha into beta का मान भी एक था, x square as it is, हमारे पास क्या निकल के आया, x square minus x plus के वन, यही आपका फाइनल आंसर। बहुत ईजी है, सिर्फ आपको इस फॉर्मूले को याद कर लेना अच्छे से। एक और क्वेश्चन बता देता हूँ, ये वाला भी देख लो, इसमें भी सेम आपको करना है। पहले शून्यकों का योग दे रखा है वो लिख लो, ठीक है, फिर शून्य को गुणनफल दे रखा है वो लिख लो, फिर इस हिसाब से आपको इस ये लाइन भी आपको लिखनी है। ये फॉर्मूला यहाँ पर दे रखा है, अल्फा प्लस बीटा का मान यहाँ पर रख दिया, अल्फा इंटू बीटा का मान भी हमने रख दिया, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को समझने की थोड़ी आपको आवश्यकता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर क्या है, इनके बट्टे में कुछ नहीं तो हमें एक एक रखना पड़ेगा क्योंकि हमें एलसीएम यहाँ पर लेना पड़ेगा, ठीक है। इसके बट्टे में कुछ नहीं तो एक रख दिया, इसके बट्टे में कुछ भी नहीं तो एक रख दिया। अब इन तीनों का एलसीएम कितना होता है, चार एक, एक का एलसीएम होता है चार, ठीक है। अब इस एक का भाग चार में देंगे, कितने बार जाएगा बच्चों, चार बार जाएगा, कितनी बार, चार बार, ठीक है। उसी चार का गुणा ऊपर करेंगे तो चार एक्स स्क्वायर हो गया, ये हो गया। अब देखो फिर इस चार का भाग हम चार में देंगे, कितनी बार जाएगा बच्चों, एक बार, उस एक का गुणा ऊपर करेंगे तो एक एक से ही रहेगा, ठीक है, सेम ही रहेगा। फिर प्लस, फिर इस एक का भाग हम चार में देंगे, कितनी बार जाएगा, चार बार, उसी चार का गुणा ऊपर करेंगे तो चार एकम चार यानी कि माइनस के चार। अब बच्चों ये जो चार है बराबर से इधर चले जाएंगे, बट्टे की संख्या बराबर से इधर गुणे में जाती है, यानी कि इधर शून्य है अपने पास, तो ये तो शून्य हो गया, ठीक है। चार इधर आएगा तो वो तो शून्य हो जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास फाइनल जो बहुपद आएगा चार एक्स स्क्वायर माइनस एक्स और प्लस प्लस माइनस क्या होता है, माइनस होता है, तो आपके पास फाइनल बहुपद ये निकल के आ गया, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन बताता हूँ मैं आपको, ठीक है। ये वाले क्वेश्चन भी आते हैं, पूछते हैं पी एक्स और पी वाई के शून्य की आपको पता होना चाहिए कैसे निकालते हैं। देखो पहला क्वेश्चन देखो, पहले ये आपकी एक्स रो है और ये आपकी वाई की लाइन है, ठीक है। अब एक्स के शून्यक निकालेंगे तो एक्स को शून्य कैसे निकालते हैं, एक्स पर कितनी बार कट रहा है, देखो एक तो ये कट रहा है यहाँ पर एक, एक ये कट रहा है दो, और ये आके फिर यहाँ पर कट रहा है तीन, तो एक्स के शून्य कितने हैं, तीन। इसी प्रकार वाई के देखेंगे तो वाई के सिर्फ एक बार कट रहा है तो वाई का तो एक हो जाएगा, ठीक है। एक क्वेश्चन और बता देता हूँ, यहाँ पर अपन को एक्स का निकालना पहले, तो एक्स का तो एक ही बार कट रहा है तो एक्स का एक हो जाएगा। वाई का देख लो, वाई का यहाँ पर एक तो ये एक, फिर एक यहाँ पर दो, और यहाँ पर निकल जाए तीन, ये तीन शून्य वाई के हो जाएंगे, ठीक है। I hope कि आपको सारे क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ, अभी के लिए इतना ही। थैंक यू बच्चों।